दीक्षा क्लीनिक में आपका स्वागत है आप सदैव निरोग रहें दॉक्टर अमरपाल राठोर हेलो दोस्तों नमस्कार मैं दीक्षा क्लीनिक दॉक्टर अमरपाल राठोर आज आपको गोखरू नाशक दवा लोशन के फायदे के बारे में बताएंगे अब गोखरू का करे जर से सफाया दोस्तों आजकल गोखरू की समस्या हर किसी को हो गई है और गोखरू से परेशान होकर क्या करे क्या ना करे सभी डॉक्टर गोखरू का ओपरेशन बताते हैं लेकिन हमारी कमपनी ने एक ऐसा गोख्रू नाशक दवा लोशन तयार किया है गोख्रू नाशक दवा लगाने से गोख्रू दुबारा उत्पन नहीं होता है जर से ही खत्म कर देता है ये गैरंटी डिलाज है जो आपको गोखरू को जर से नश्ट कर देता है और दुबारा कभी भी नहीं होता है गोखरू नाशक दवा लोशन का कोई भी साइड एफेक्ट नहीं है इसे लगाने से गोखरू को 4-5 दिन में जर से नश्ट कर देता है ये 5 मिली लीटर की पैकिंग में है, इसका रिग 200 रुपे है, इसे दीक्षा क्लीनिक डॉक्टर अमरपाल राठोर ने तेयार किया है. गोखरू नाशक दवा लोशन जो बिलकुल गोखरू को जर से समाप्त करता है, गोखरू की जर से मिटाने की गारंटी है. डॉक्टर अमरपाल राठोर के अनुसार जानकारी ओथर इन्फो आपके पैर की उंगलियों के आपस में रगणने से, वित वचा के उसी स्थान पर एकत्रित होते रहने से गोखरू बनपता है. पैर की दो उंगलियों के एक दूसरे से रगणने से या जूते से पैर की उंगली की लगातार रगणन या दबाव के विरुद्धा आपके शरीर की रक्षात्मक रतिक्रिया से ये बनता है. उंगली की उपरी सतह पर या सबसे छोटी और सबसे बड़ी उंगली के बाहरी किनारे पर गोखरू की एक परी, पपड़ीदार सतह बन जाती है। उंगलियों के बीच के सुरक्षात्मक स्थान में पनपने वाले गोख्रू कोमल और नम बने रहते हैं और उन्हें कोमल गोख्रू कहते हैं चरन एक गोख्रू के आंकलन के लिए किसी पोडियाट्रिस्ट से मिले, खुले आम मिलने वाली दवाय का आरगतो होती हैं पर कई आस्या से सीधे तोर पर निपता जा सके आम तोर पर गोख्रू खराब नापके जूते चप्पलों से उन्गलियों की विक्रिती या उची एडी के सैंडल के आधेक इस्तेमल से या आपके गलत धन से बैठने या चलने के कारण पैर पर पढ़ने वाले दबाव से बनते हैं समभ़ता पोडियाट्रिस्ट आपके गोख्रू को निकालने का ही निर्ने लेंगे पर अपको सलाह देंगे कि जिन कारणों से ये पनपेहे उन्हें ही दूर किया जाए वरना ये फिर से बन जाएंगे गोख्रू से छुटकारे के लिए पोडियाट्रिस्ट की सलाहे माने इनमें जूते चकपलों को बदलना गोख्रू वाली जगह पर रगड़ या दबाव से रक्षा के लिए अतिरिक्त गदीदार बचाव की पत देना पैरों के ओर्थोटिक्स को बदलना जो पैरों पर पढ़ने वाले दबाव को अलग धंग से बटेगा या शल्य चिकित्सा से पाव या उसकी उंगली की समस्या से निबटना अगर आपको हाथ या पैरों में गोखरू है तो उसे गोखरू नाशक दवा लोशन लगाए गोखरू लगाने से 4-5 दिन में गोखरू को जर्से समाप्त कर देगा गोख्रू नाशक दवा लोशन लगाने से हलका हलका दर्ध होता है जिसे आपको जिन्दगी के लिए दर्ध से निवारन मिल जाएगा गोख्रू नाशक दवा लोशन की प्रयोग विधी No.1 सबसे पहले सीसी के उपरी भाग पर सुई के द्वारा चंद कर ले No.2 माचिस के तीली पर हुई लपेट कर उस पर सिर्फ दो बूंद दवा डाले No.3 दवा को सिर्फ गोख्रू वाले भाग पर पाँच से छे सेकंग तक ही रग ले No.4 दवा को गोख्रू वाले भाग से बाहर ना फैलाए No.5 गोख्रू को बिना काटे हुए दवा का प्रयोग करे No.6 दर्द होने पर दवा को दो-तीन दिन न लगाए और कोई दर्द निवारक दवा ले ले No.7 आखों से तथा बच्चों की पहुँच से दूर रखे No.7 दर्द होने बोख्रू नाशक दवाल लोशन खरीदने के लिए संपर्थ करें No.7 दर्योट करें